इन दोज संभाग आयक तो डॉक्टर पवन कुमार शर्मा कोरोना मरीजू के इलाज के लिए चिन्नेत अस्पताल, MRTB अस्पताल पहुचे यहां उन्होंने PPE की पहन कर अस्पताल का निरिक्षन किया निरिक्षन के दोरान उन्होंने पिछले लगभग 6 मा से कठीन और विप्रित परिस्थितियों में कारी कर रहे डॉक्टर्स और अन्य स्थाफ का हौसला वड़ाया उन्होंने डॉक्टर्स और स्थाफ की चुनोतियों को समझा इस अउसर पर डॉक्टर पवन कुमार शर्मा ने कहा कि डॉक्टर्स और स्थाफ कुरुना के खिलाब पूर्ण समर्पन और निश्था भाव से लगाता सेवा कारे कर रहे हैं गर्मियों में भी पी-पी किट पहन कर कारे करना बड़ी चुनोति था इसके बावजूद भी उन्होंने बहतर कारे किया डॉक्टर्स और स्थाफ जिस तरह से कारे कर रहे हैं वह सराहनिय है अस्पताल में बहतर से बहतर इलाज किया जा रहा है इसके फलस्वरूप मरीज तेजी से ठीक हो रहे हैं इस दोरान डॉक्टर शर्मा ने विभिन वार्डू का निरिक्षन किया साफ सफाई एवं भूजन के विवस्ता को देखा मरीजों से चर्चा की और उन्हें उपलब्द कराई जा रहे विवस्ताओं और सुविधाओं के जानकारी ली पिछले लगबग 6 महिने से हमारे डॉक्टर्स कठिन परिस्तितियों में कोरोना से लड़ रहे हैं तो आज उसी परियास को में देखने के लिए आया था बड़ा अच्छा लगा कि सभी के भी हमारे अधिकारी, करमचारी, डॉक्टर्स इन कठिन परिस्तियों में पूरे इस टीपी किट के साथ अंदर गर्मी के भी माहौल में पूरा काम कर रहे हैं पेशेंट से भी बात करने का मुका मिला, आर सैटिस्वाइड, रिकवरी रेट भी बहुत अच्छी है और इस सब को देखके खुशी होता है कि हमारे सभी डॉक्टर बहुत भेहनत कर रहे है सभी नर्सी, सारा एडिशनल स्टाफ, सफाई व्यश्ता भी बहुत अच्छी है भोजन व्यश्ता अच्छी है, क्लिनिकली अच्छे से अच्छा हिलास देने के हम प्रियास कर रहे है और इन सब प्रियासों से हम निश्चीती कोरोनस जीतेंगे इस दोरान मेडिकल कॉलेज के दिन डॉक्टर जूती बिंदल, MRTB अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर सलील भारगाउ साहित, अन्य चिकित्सक और स्टाफ मौजूद थे